हेले दोस्तों नमस्ते मैं हूँ श्रीजा मेगरेहनी हूँ आज अपल के साथ में शेयर करने वाली हूँ इदली का पोड़ी ये पोरी हमारा सौतिनिया में खूब बनाया जाता है और खाया जाता है तो इसको कैसे बनाते हैं कैसे स्टोर करते हैं और इसको किस डिश का साथ खाया जाता है वो सब इस वीडियो में बताऊंगी चले शुरू करते हैं सबसे पहले चुलान करके पैंच चड़ा दिया है और थोड़ा सा तेल डाली हूँ तेल गरमोने के बद एक कप चना दाल, एक कप उरद दाल और तेन बड़े चमच कड़ा दनिया और दो बड़े चमच जीरा तोड़ा सा मेती दाना और लाल मेश पंधरा से लेकि बेस डाली हूँ तो इसका तो आप अपना स्वात क साब से डाल सकते हैं और थोड़ा सा एमली भी डाले हूँ जितना जो मेडियम साइज की निबौ होता है उतना ही डालकर चूला को मेडियम फ्लिम में रखकर इसको अच्छे से भून लिया है जब तक कि ये गॉल्लन ब्रॉन कलर नहीं आता यहाँ पर देख सकते हैं कितना बड़िया रंग आया है अब इसको चूला से उतार कर अच्छे से ठंडा होने देना है और एक बात है इसमें आप चाहो तो हिंग और तिल भी डाल सकते हैं पर उस समय पर मेरे पास नहीं था इसलिए नहीं डाली ये जैसे ही ठंडा हो जाता है उसके बाद मिक्सिजार में डाल कर और स्वातकर साब से नमक भी डाल कर इसको ग्रैंड करना है इसको एकदम फाइन पोडर नहीं बनाना है तोड़ा सा दरदरा ही रखना है आप यहाँ पे देख सकते हैं पीसने के बाद कुछ इस तरह से बन गया है अब इसमें में लेसुन भी डाली हो आप चाहो तो बिना लेसुन का भी बना सक लेसुन को तो आखरी में डालना है और इसको भी पीस लेना है उसके बाद इसको एकदम फ्रेशली फीलिंग होता है इससे बना कर रखेंगे तो जब भी आपको साइड डिश एक चाही होता है तब इसको खा सकते हैं इसमें थोड़ा सा घी डाल के दोसा या इडली या तो आप चावल का साथ भी इसको खा सकते हैं बस इतना ही नहीं जब भी आप भुजया बनाते हो लास्ट में आप थोड़ा से इसको छीट कर भी बना सकते हैं बहुत टेस्टी लगता है इस तरह से सौथ इंडिया का इडली पौडर बन जाता है आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट कर गए बताईए आज की वीडियो इतना ही है फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते अब तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद